राशि मेष ओवरव्यू। आज आपको उच्च अधिकारियों की वजह से शायद कुछ परेशानियों का सामना करना पड़े। ये समय सोच समझकर कदम उठाने का है। आपके आसपास का वातावरण कुछ खास अच्छा नहीं है, इसलिए जरा सावधानी से काम लें, वरना किसी मुसीबत में फंस सकते हैं। समझदारी इसी में है कि ये जानने की कोशिश करें कि बात कैसे और कहां बिगड़ी और उसे सुधारने की कोशिश करें। राशि मेष रोमांस। आज आपके लिए रोमांस की दुनिया सफलताओं से भरी है। अपने पार्टनर के साथ अच्छा समय बिताएं और आपसी प्यार बढ़ाएं। मस्ती करना ना भूलें, यह आपके रिश्ते को और गहरा बनाएगा। राशि मेष करियर। हो सकता है आपका ध्यान आपके काम से हटकर किसी बेकार की बात में लग जाए। इससे आपको दो नुकसान हो सकते हैं। एक तो आपका समय खराब होगा और दूसरा आपका ध्यान काम से हट जाने के कारण आपके काम का भी नुकसान होगा। अपने काम को पूरे ध्यान से करने की कोशिश करें। राशि मेष फाइनेंस। आप पर यदि कोई उधार है तो आज वह भी वसूली के लिए आ सकता है और आखिरकार आपको जितना जल्दी मुमकिन हो सके सामने आकर उससे निपटना चाहिए। अपनी जिम्मेदारियों से भागना ठीक नहीं। राशि मेष हेल्थ। आज बहुत समय से चली आ रही कमर दर्द की शिकायत महसूस करेंगे। ज्यादा शारीरिक काम और उसके दबाव से बचने के लिए हल्का व्यायाम कीजिए। ध्यान रहे कि आप कोई ऐसा कार्य न करें जिससे आपकी परेशानी और बढ़ जाए और ज्यादा मेहनत वाली कसरत ठीक होने के बाद कीजिए। आप जल्दी ही अपनी पहले वाली स्थिति में आ जाएंगे। राशि वृष ओवरव्यू। आज आपको थोड़ा बुरा लगेगा क्योंकि आप अपने परिवारजनों के साथ किसी यात्रा पर नहीं जा पाएंगे। अगर आप जाएंगे भी तो आपके मार्ग में कुछ अड़चने आ सकती हैं, लेकिन आप इन छोटी मोटी मुश्किलों को आसानी से सुलझा लेंगे। राशि वृष रोमांस। अपने संबंध में बदलाव न लाने के कारण आपके साथी के साथ कुछ नोकझोंक हो सकती है। अपने व्यवहार की समीक्षा करना आवश्यक है। यदि आपका साथी कुछ कहना चाहता है तो शांति से बात सुनें। राशि वृष करियर। आज के दिन आप राजनीति में जरूरत से ज्यादा रुचि ले रहे हैं। आज आपको महसूस होगा कि बदलाव का समय आ चुका है। आपकी ओर विश्वास की अपेक्षा से देखा जाएगा। आपकी क्षमताएं ही आपके लिए अवसरों के द्वार खोलेंगी। राशि वृष फाइनेंस। आज का दिन आपके लिए भाग्यशाली हो सकता है क्योंकि आपको कोई अचल संपत्ति मिलने वाली है। आप ये सुनिश्चित कर लें कि आप अपने धन का समुचित उपयोग करते हैं, क्योंकि इन दिनों आपकी वित्तीय स्थिति विकास की राह पर है तथा आपके पास पूंजी के रूप में बड़ी राशि सुरक्षित है जिसका आपको प्रबंधन करना है।
ये एक अच्छी खबर है, लेकिन आप सुनिश्चित करें कि आप धन वर्षा ग्रहण करने के लिए तैयार हैं। आप स्वयं को इस प्रकार तैयार करें कि अपनी पूंजी को व्यर्थ में निवेश न करें। राशि वृष, हेल्थ। आज आपको अपनी सेहत का खास ख्याल रखना होगा। अगर आप ब्लड प्रेशर, शुगर और दिल के मरीज हैं, ये सब बीमारियां आज आपके लिए परेशानी बन सकती हैं। कोशिश करें कि आज आप आराम करें और सही खाना खाएं। अगर आप किसी परेशानी को लेकर चिंतित हैं तो सही डॉक्टर के पास जाएं। राशि मिथुन ओवरव्यू। आज आप दूसरों के सामने अपनी छवि सुधारने में ही लगे रहेंगे। आपको सलाह दी जाती है कि आप दूसरों को बदलने की बजाय अपने आप को बदलने की कोशिश करें और ये बदलाव केवल बाहर से न होकर अंदरूनी होना चाहिए। अगर आपका दिल अच्छा होगा तो आपकी अच्छाई अपने आप ही बाहर आ जाएगी। आपकी अच्छाई के कारण सामने वाला खुद ही आपके साथ अच्छा व्यवहार करने लगेगा। राशि मिथुन रोमांस। आज आपकी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात की संभावना है जिसके साथ आप पूरी जिंदगी बिता सकते हैं। आप कुछ आगे बढ़ेंगे पर अंततः आपको लगेगा कि आप उसकी तरफ खींचे जा रहे हैं। राशि मिथुन करियर। आज आपका काम किसी ऐसी दिशा में जाता हुआ प्रतीत होगा जिसके बारे में आपने सोचा भी नहीं था। परेशान ना हो, ये बदलाव अच्छे के लिए ही है। अब आपको अपने पंख फैलाने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। आप इस समय अपना काम भी बदल सकते हैं। इससे आपके काम की ओर आपका रुझान और बढ़ जाएगा। राशि मिथुन फाइनेंस। अगर आप आयात निर्यात के धंधे में हैं तो आज का दिन बड़े काम का है। व्यापार के नए नए प्रस्ताव आएंगे जो पहले कभी नहीं आए। सभी विकल्पों को गौर से समझिए, जो अच्छा लगे उसमें आगे बढ़िए, क्योंकि आज का दिन तो आपके लिए बड़ा ही भाग्यशाली है। राशि मिथुन हेल्थ। आज थोड़ी सावधानी की आवश्यकता है क्योंकि त्वचा संबंधित बीमारी होने की आशंका है। सूर्य से बचकर रहें और पानी खूब पिएं। तैलीय खाना और धूल से बचकर रहें। इससे आपकी त्वचा और स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। राशि कर्क ओवरव्यू। आज आप बहुत अच्छे लगेंगे और दूसरे लोग आपको सराहेंगे। आप अपने मनपसंद कपड़े पहनेंगे और अच्छी तरह से तैयार होंगे। आपको लगेगा कि सभी की नजरें सिर्फ आप पर ही हैं। अगर दिल सुंदर हो तो वो सुंदरता चेहरे पर भी झलकती है। अपनी इस सुंदरता को बनाए रखें। राशि कर्क रोमांस। यदि आप विवाहित हैं तो अपने साथी के साथ व्यर्थ बहस न करें। ऐसा करने से आपस में संबंध बिगड़ सकते हैं। यदि विवाद हो गया है तो उसे सामान्य होने का समय दीजिए।
राशि कर्क, करियर। आज आपको महसूस होगा कि आपके कार्यक्षेत्र में कुछ ऐसी बातें हो रही हैं जो कि आपके बस में नहीं हैं। आप इन समस्याओं का समाधान भी नहीं ढूंढ पा रहे हैं। सबसे अच्छा तरीका यही है कि आप कुछ समय के लिए शांत हो जाएं। इससे आप इस परेशानी को टाल सकेंगे। राशि कर्क, फाइनेंस। व्यावसायिक मोर्चे पर आज आपको अपनी योग्यता साबित करने के लिए सही योजना बनाकर चलने से फायदा होगा। किसी भी काम को पूरा करने के लिए सही नीति बनाकर चलने की आपकी क्षमता और योग्यता की बदौलत ही आप अपने लक्ष्य को पा लेंगे और इस तरह आपके सामने आर्थिक लाभ के भी अवसर आएंगे। अपनी इस योग्यता का इस्तेमाल अपनी आर्थिक स्थिति को और मजबूत करने में करें। राशि कर्क, हेल्थ। आज आपको अपना ध्यान व व्यायाम करने के लिए नए तरीके खोजने होंगे। किसी भी चीज को चुनते समय आपको ध्यान रहे कि आपका उसमें मन लग जाए और पसीना भी निकले। हो सके तो दोस्तों के साथ दौड़ने जाएं या फिर पास के सेहत सेंटर पर खेल खेलें। अगर आपको लगता है कि ऐसा करने से आपको अच्छा लगता है तो आप यही करते रहें और वजन घटाएं। राशि सिंह, ओवरव्यू। जिंदगी के प्रति आज आपका नजरिया पूरी तरह से बदल सकता है। आज आप व्यवहारिक और तर्कसंगत बातों की ओर अपना रुझान महसूस करेंगे। कोई खास अनुभव शायद आज आपको बदल दे, जिसके परिणाम स्वरूप आपको लाभ होगा। लोग भी आपके इस बदलाव को सराहेंगे। राशि सिंह, रोमांस। जिनके पार्टनर दूर रहते हैं, आज उनकी आश्चर्यजनक रूप से मुलाकात हो सकती है। कहीं बाहर के लिए अच्छी योजना बनाएं। आपको आज पता भी नहीं चलेगा कि आपका दिन कैसे बीत गया। राशि सिंह, करियर। आज ऑफिस में आपको अपना ध्यान अपने काम पर ही केंद्रित रखने की कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि आपके आसपास बहुत से व्यवधान हैं। इन परेशानियों से आपके काम में रुकावट भी आ सकती है, इसलिए उन्हें नजरअंदाज करने की पूरी कोशिश करें। राशि सिंह, फाइनेंस। आज आप किसी बड़ी खरीद के विषय में सोच सकते हैं, जो कि कोई कार, दोपहिया वाहन अथवा कोई और बड़ी वस्तु हो सकती है। आज का दिन इन सभी की खरीद के लिए काफी अच्छा है, इसलिए इन विकल्पों को लेकर सही तरीके से सोचें। आज आपके वित्तीय अवसर बुलंद हैं, इसलिए खरीद का मजा लीजिए। राशि सिंह, हेल्थ। आज आप स्वादिष्ट और स्वच्छ खाना पसंद करेंगे। आज खूब मस्ती करें, क्योंकि ऐसे दिन बार-बार नहीं आते हैं। आज आपको स्वादिष्ट भोजन करने में बहुत मजा आएगा, मगर इसके साथ आप ये भी ध्यान रखें कि आप उतनी ही ज्यादा कैलोरीज ले रहे हैं। राशि कन्या, ओवरव्यू। आपके आसपास के लोग आपके मधुर व्यवहार को देखकर हैरान रह जाएंगे। आप सबकी मदद करने के लिए आगे रहेंगे। आज आप पाएंगे कि जिंदगी के प्रति आपका नजरिया पूरी तरह से बदल गया है। ध्यान रखें कि ये बदलाव सिर्फ बाहर से ही नहीं बल्कि भीतर से भी हो। राशि कन्या, रोमांस। आज एक नया पार्टनर आपकी जिंदगी में प्रवेश करेगा।
शुरुआती शर्म के बाद आपको भी इस रिश्ते में दम नजर आएगा। खुलकर बात करें और यदि लगे कि मैं इस बारे में सब नहीं जान पा रहा हूं तो आप किसी दोस्त की मदद ले सकते हैं। राशि कन्या, करियर। यदि आप किसी नए काम की तलाश में हैं तो आज अवसर भले ही मिलेगा, लेकिन वो आपके कार्यक्षेत्र से अलग होगा। इस अवसर को यूं ही हाथ से न जाने दें। हो सकता है कि ये आपके भविष्य के मार्ग को प्रशस्त करे। आपको अपने मस्तिष्क को प्रत्येक अवसर के लिए खुला रखना चाहिए। राशि कन्या, फाइनेंस। आज एक हाथ से आया तो दूसरे हाथ से गया। आपकी कमाई तो अच्छी होगी, पर अचानक बहुत बड़ा खर्चा आ जाएगा और आप चिंता में पड़ जाएंगे। इसका मतलब अच्छे के साथ कुछ कड़वे का भी स्वाद लेना पड़ेगा। तो बस किसी तरह बैंक अकाउंट का सही संतुलन बनाए रखें। कम से कम आज आपके खाते में घाटा तो ना आए। राशि कन्या, हेल्थ। आज आप खुद को ऊंचाई पर महसूस करेंगे। आज आपका आत्मविश्वास और बल भी ऊंचे रहेंगे, जिससे आप किसी भी कार्य को कर सकेंगे। आप अपने दृढ़ निश्चय और सकारात्मक ऊर्जा का प्रयोग नए कार्य आप अपने दृढ़ निश्चय और सकारात्मक ऊर्जा का प्रयोग नए कार्य प्रारंभ करने में कर सकते हैं। आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कार्यकारी नीति अपनाएं। राशि तुला, ओवरव्यू। आज आप अपनी जिंदगी के कई क्षेत्रों को लेकर परेशान रहेंगे। आपको लगेगा कि आपने अपने लिए जो लक्ष्य निर्धारित किए थे उनको प्राप्त करना इतना आसान नहीं है। आपकी दोस्ती में भी तनाव आ सकता है। आज आपका हंसमुख स्वभाव भी कुछ फीका सा ही रहेगा। राशि तुला, रोमांस। अपने संबंध को गहरा करने के लिए आप दोनों का प्रयास रंग लाएगा। वह आज आप अपने साथी के साथ अधिक आनंददायक समय बिताएंगे। राशि तुला, करियर। आज आप पाएंगे कि जिस वैकल्पिक मार्ग को आप खोज रहे थे वो आपको मिल सकता है। खासकर चिकित्सा के क्षेत्र में यदि आप वैकल्पिक चिकित्सा के किसी अवसर की तलाश कर रहे हैं तो वो आज पूर्ण होगी। हो सकता है कि एलोपैथिक चिकित्सा आपके लिए ठीक न हो और आप वैकल्पिक तथा आयुर्वेदिक चिकित्सा की ओर जाना चाहते हों। राशि तुला, फाइनेंस। जमीन जायदाद में बड़ा लाभ आपकी भाग्यपत्री में दृष्टिगोचर हो रहा है, तो आगे बढ़िए और पूंजी लगाइए। अगर आप कोई सौदा तय होने के इंतजार में हैं तो आपके लिए ये सही समय है। इस समय आपके सितारे बुलंदियों पर हैं और आपको शीघ्र ही निश्चित रूप से कोई बड़ा लाभ होने की संभावना है। राशि तुला, हेल्थ। आज आप कब्ज से परेशान हो सकते हैं। इसका कारण घबराहट हो सकती है।
आप अपनी जीवन शैली में बदलाव लाएं, जैसे मसालेदार भोजन, ज्यादा नमक, मांसाहारी भोजन, धूम्रपान और शराब को छोड़ दें। साथ में अपनी घबराहट और भावनाओं पर काबू पाएं। इन सभी से आपकी पेट की परेशानी भी दूर होगी। राशि वृश्चिक ओवरव्यू। अपने कौशल व हिम्मत से आप अपने रास्ते में आने वाली सभी परेशानियों को हल कर लेंगे। आपकी इन खूबियों का जादुई असर होगा, वह सारी परेशानियां खुद ही खत्म हो जाएंगी। अपना उत्साह बनाए रखें, क्योंकि इसी से आपकी सारी परेशानियां खत्म हो सकेंगी। राशि वृश्चिक रोमांस। आज आप एक या दूसरे किसी व्यक्ति के साथ बातचीत में लगे रहेंगे। हर कोई आज आपसे बात करना चाहेगा, चाहे वो परिवार का हो, दोस्त हो या आपका प्रिय व्यक्ति। इस मौके का लाभ उठाएं और आनंद लें, क्योंकि हर कोई आज यही देखता रहेगा कि आप उससे कितने खुश हैं। राशि वृश्चिक करियर। लंबी परेशानी के बाद आज आप अपने करियर के बारे में कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकेंगे। बच्चे के जन्म के बाद भी आपको इसी जगह पर काम करना चाहिए या कहीं और जाना चाहिए। पूरी तरह से सोचने समझने के बाद आपने जो भी निर्णय लिया है वो एकदम सही है। राशि वृश्चिक फाइनेंस। हो सकता है कहीं से आपको कोई ऐसी रकम मिले जिसके लिए आपने कभी कोई प्रयत्न भी नहीं किया हो। हो सकता है कोई आपको तोहफा दे दे, कोई आपको अपना उत्तराधिकारी बना ले या भाग्य भरोसे कोई और धन हाथ लग जाए। जो भी हो, यह ऐसा धन है जिसकी आपको कोई उम्मीद नहीं थी। चूंकि यह धन आपको भाग्य के सहारे मिला है, तो क्यों नहीं इससे कुछ खास करते। आप भी किसी को कुछ दान करें या फिर जिन्हें प्यार करते हैं उन्हें कोई उपहार ही दे दें। यानी जिस ढंग से धन आया उसी ढंग से उसमें से कुछ खर्च करें। राशि वृश्चिक हेल्थ। आज आपको अपने स्वास्थ्य के बारे में अच्छी खबर मिलेगी। आज आप अपनी अस्वस्थ आदतों को छोड़कर स्वस्थ जीवन शैली अपनाएंगे, जिसमें आपकी लगन और मित्र सहयोग देंगे। इससे आप शारीरिक रूप से स्वस्थ महसूस करेंगे, आपका मूड अच्छा रहेगा और आप जिंदगी को सही नजरिए से देखेंगे। राशि धनु ओवरव्यू। आज आप खुद को बुरी संगत में फंसा हुआ पाएंगे, जिससे आपकी छवि बिगड़ सकती है। अब आपको जरा संभल कर चलना चाहिए, क्योंकि इंसान अपनी संगति से ही पहचाना जाता है। बुरे लोगों के साथ से आपको बहुत नुकसान हो सकता है। राशि धनु रोमांस। आज आपका साथी आपको प्यार के इजहार से हैरान कर देगा। आप दोनों ने संबंध सुधारने के लिए जो प्रयास किए हैं, ये उसी का फल है। आप भी प्रेम प्रदर्शित करें व अपने प्रेमी के लिए कुछ आश्चर्यजनक परिस्थितियां पैदा करें। इससे आपके संबंध को नई गहराई मिलेगी। राशि धनु करियर। आज आप अपनी जिम्मेदारियों और लक्ष्यों पर ध्यान केंद्रित कर पाएंगे, क्योंकि कभी-कभी आपका ध्यान भटक जाता है।
आज आप ध्यान तो केंद्रित करेंगे ही, साथ में अपनी प्राथमिकताएं भी तय कर सकेंगे। इस समय का उपयोग अपने उन अधूरे कामों को पूरा करने में करें जो काफी समय से अधूरे पड़े हैं। इस अच्छे समय का भरपूर लाभ उठाएं। राशि धनु फाइनेंस। यदि घर से थोड़ी मदद मिल जाए तो आज किसी नए क्षेत्र में सफलता के संकेत हैं। कुछ दिनों से आप जो एक नई योजना बना रहे थे उस पर काम शुरू करने के लिए आज का दिन बड़ा शुभ है। यदि आज यह शुरू हुआ तो भविष्य में इसका बड़ा फायदा मिलने वाला है। इसे शुरू करें तो फिर इस पर गंभीरता से लग जाइए, क्योंकि मेहनत करेंगे तभी सफलता मिलेगी। राशि धनु हेल्थ। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर और थोड़े भारी वजन वाले व्यक्ति हैं तो आज आपको कुछ परेशानी आ सकती है। ध्यान रहे, ये वो दो खतरनाक बीमारियां हैं जो आपकी सेहत के लिए खतरनाक हैं। इसलिए इन बीमारियों को दूर करने के लिए कड़ी मेहनत करें ताकि ये काबू में आ जाएं। राशि मकर ओवरव्यू। आज आपके घर में सुख शांति बनी रहेगी। ये समय आपके और आपके परिवार वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। आप लोग एक दूसरे के साथ अच्छा समय व्यतीत कर पाएंगे। घर वालों का प्यार ही इस समय आपको भावनात्मक रूप से खुश रखेगा। और आप भी इस बात का ध्यान रखें कि आप भी अपने रिश्तों को और मजबूत बनाने का प्रयास करें। राशि मकर रोमांस। आज अपने प्रेम संबंध के विकास पर ध्यान दें। आपका ध्यान कई दिशाओं में बटा हुआ है, किंतु इस समय सभी प्रयास अपने साथी को महत्वपूर्ण महसूस कराने में लगाने चाहिए। भविष्य में इसका लाभ अवश्य मिलेगा। राशि मकर करियर। यदि आप चिकित्सा के क्षेत्र में हैं या उससे संबंध हैं, तब आज आपको कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। ये अवसर अचानक आ सकता है, इसलिए आपको सतर्क रहना चाहिए। आपकी कड़ी मेहनत का फल जल्दी ही मिलने वाला है, तैयार रहें। राशि मकर फाइनेंस। आज कोई नया निवेश ना करें। आपके ग्रहों की स्थिति आज से बदल रही है, इसलिए जीवन में बहुत कुछ बदलाव आएगा। अभी आर्थिक मामलों में सावधानी से कदम उठाने की जरूरत है। राशि मकर हेल्थ। अगर आपको हाई और लो ब्लड प्रेशर की शिकायत है तो आज आप अपनी स्थिति में बेहतर बदलाव महसूस करेंगे। इस बदलाव को एक चिन्ह मान सकते हैं जो आपको सही दिशा की ओर ले जा रहा है। इस बदलाव का इंतजार आप बहुत पहले से करते आ रहे थे। राशि कुंभ ओवरव्यू। आज अपने परिजन व पड़ोसियों से बहस करने से बचें, क्योंकि आज कोई छोटी सी बहस भी बड़े झगड़े में परिवर्तित हो सकती है। आपको उनका व्यवहार दुख पहुंचा सकता है, इसलिए इन बेकार की बातों में ना पड़ें। अपना दिमाग शांत रखें व बेकार की बातों से दूर रहें। राशि कुंभ रोमांस। आपके साथी के कारण आपकी जिंदगी खुशनुमा एवं मनोरंजन से भरपूर बन गई है। आज का दिन मनोरंजन एवं प्रेम से सराबोर होगा। आपसी रिश्तों की खुशी आपके दिल को भरपूर आनंद से भर देगी। आप अपने साथी को बताएं कि वह आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है।
राशि कुंभ, करियर। आज आपके सामने कुछ ऐसे विकल्प आएंगे जिनके विषय में आपने कभी सोचा भी नहीं था। हो सकता है इनमें से कुछ ऐसे हों जिनका आपके वर्तमान कार्यक्षेत्र से कोई संबंध ही ना हो, लेकिन यदि ये प्रस्ताव आकर्षक हैं तो इनके विषय में सोचना और भविष्य बनाना सही होगा। राशि कुंभ, फाइनेंस। जो लोग किराए के घर में रह रहे हैं उनके अपने घर का सपना साकार होने जा रहा है। कर्ज के आवेदन के लिए यह सही समय है। जो लोग व्यापारिक संपत्ति खरीदने या इसमें निवेश करने का मन बना रहे हैं उनकी राह में कुछ अड़चनें आ सकती हैं, इसलिए अच्छा होगा कि आप इस योजना को थोड़े दिन के लिए टाल दें। राशि कुंभ, हेल्थ। यह आपका तनावपूर्ण समय रहा है जिसकी वजह से आपकी सेहत पर प्रभाव पड़ा है। आज आपको महसूस होगा कि आप खुद को जरूरत से ज्यादा ऑफिस के कार्यों में व्यस्त कर रहे हैं। आज तनाव कम करें और पर्याप्त नींद के लिए समय निकालें। आप अपने दिमाग तथा शरीर को आराम दें ताकि आप कल फिर से नई ऊर्जा के साथ काम शुरू कर सकें। इसलिए आज चिंता न करें। राशि मीन, ओवरव्यू। आज आपके पास जितने भी संसाधन हैं उनका प्रयोग समाज के कल्याण में करें। साथ ही अपनों को खुश करने का भी प्रयास करें। आज आप कुछ दान करेंगे या फिर अपने साथी के लिए कोई उपहार खरीदेंगे। किसी न किसी तरह आपके संसाधनों से किसी न किसी को तो लाभ होगा ही। राशि मीन, रोमांस। आज आप अपनी घरेलू व रोमांटिक जीवन में समन्वय पाएंगे। अपने साथी से संतुष्ट होने के कारण आपके मन में शांति का विकास होगा। साथ रहने का ये अच्छा समय है। इसमें अधिक से अधिक यादगार लम्हे समेटने की कोशिश करें। राशि मीन, करियर। खतरे मोल लेने की आपकी क्षमता के कारण आपको व्यावसायिक क्षेत्र में सफलता मिलेगी। हो सकता है आपको बाहर जाने का मौका भी मिले। इस बदलाव से आप व्यावसायिक सफलता के मार्ग पर चल पड़ेंगे। अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए आपको विषम परिस्थितियों में भी आसानी से काम करने की अपनी क्षमता का विकास करना होगा। राशि मीन, फाइनेंस। यदि आप अपनी कंपनी में किसी ऊंचे ओहदे पर हैं तो आप देखेंगे कि आज आपका दिन आपके लिए विशेष लाभकारी है। हाल ही में आपकी कंपनी को बहुत बड़ा टर्नओवर यानी व्यवसाय मिला है, जिससे कंपनी प्रबंधन ने आपको प्रोत्साहन राशि देना निश्चित किया है। ये राशि आपके लिए अतिरिक्त आय है, अतः ये सलाह दी जाती है कि इस आय का एक भाग जरूरतमंदों को अवश्य दान दे दें। इससे आपका व्यवसाय बढ़ेगा एवं इससे आमदनी में भी वृद्धि होगी। राशि मीन, हेल्थ। आज आप शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ महसूस करेंगे, इसलिए आप निसंकोच होकर कार्य कर सकते हैं। आज मानसिक परेशानी भी कम होगी तो आप दोस्तों और घर वालों के साथ मजा कर सकते हैं। क्यों ना आप अपनी खुशी को सबके साथ बांटें और इस दिन को यादगार बनाएं।